तो जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था, Vishal Bhardwaj की फिल्म patakha आज रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म का ट्रेलर देखते ही हर किसी को फिल्म का बेसब्री से इंतजार था, तो वहीं बहुत ही ज्यादा उम्मीदें भी थी। तो आज हम आपको बताते हैं लोगों को यह फिल्म देखने में कैसी लगी, क्या ये फिल्म वैसी ही निकली जैसा उन्होंने उम्मीद की थी या नहीं। फिल्म की कहानी में radhika madan बड़ी बहन और sanya malhotra छोटी बहन के किरदार में नजर आई हैं। पूरी फिल्म में दोनों बहनों को एक दूसरे से लड़ते हुए ही दिखाया गया है। वहीं इन्हीं के गांव में रहने वाला एक लड़का डिपर यानी sunil grover दोनों बहनों में लड़ाई कराता रहता है और फिर सबसे ज्यादा खुद ही इनके लड़ने का मजा भी लेता है। लेकिन जितना ये बहनें एक दूसरे से दूर भागती हैं, उतना ही इनकी किस्मत इन्हें पास लाती रहती है। जी हाँ, इन दोनों बहनों की शादी भी एक ही घर में हो जाती है और फिर जो आगे होता है उसके लिए तो आपको खुद ही ये फिल्म देखनी होगी। फिल्म के डायलॉग्स काफी लोटपोट कर देने वाले बताए जा रहे हैं, तो वहीं फर्स्ट हाफ के कुछ सीन्स ने सभी को बोर भी किया है। बताया जा रहा है कि फिल्म का सेकंड हाफ भी बहुत ज्यादा खास देखने को नहीं मिला, लेकिन फिल्म का म्यूजिक ठीक ठाक बताया जा रहा है। सुनने में तो फिल्म की स्क्रिप्ट थोड़ी फीकी लग रही है, लेकिन सबके फेवरेट sunil grover के साथ साथ सभी एक्टर्स की एक्टिंग कमाल की बताई जा रही है। क्रिटिक्स की माने तो अगर आप Vishal Bhardwaj की फिल्म को पसंद करते हैं तो आपको ये फिल्म देखनी चाहिए। इस फिल्म को क्रिटिक्स से तीन स्टार मिले हैं। आपको बता दें कि इस फिल्म के साथ ही आज वरुण धवन और अनुष्का की फिल्म सुई धागा भी रिलीज हुई है। तो देखा जाए तो इस फिल्म का सीधा मुकाबला सुई धागा से है। तो अब देखना ये होगा कि इन दोनों में से कौन सी फिल्म व्यूअर्स के दिलों को जीतकर दूसरी फिल्म को पीछे छोड़ देती है। अनिरुद्ध ठाकुर, punjab kesari, दिल्ली।